नमस्कार दोस्तो हमारी चैनल पर स्वास्ट से चुड़ी सारी चानकारिया एक्सपार्ट्स और वैदों की राय से दीच जाती है तो दोस्तो हमारी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तो एशेंशियल वोयल कई तरह की जड़ी पूटियों और फूलों के अर्ख से तैयार किया चाता है ये हमारे सेहत के लिए कैसे फायदी मंद होता है जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखे माईग्रीन में सीर के आधे हिस्से में होने वाले असहनिये दर्द को ठीक करने के लिए कई लोग पेंट कीलर लेते हैं जिसके साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं ऐसे में आप एसेंशियल ओयल का इस्तेमाल करके भी माईग्रीन से छुटकारा पास सकते हैं इसके लिए आप कई तरह के एसेंशियल ओयल्स जैसे लेवेंडर, रोसमैरी, पेपर मिंट, कैमोमाईल, तुलसी, आधी को नारियल तेल में दू से चार बुंद मिला कर पूरी सीर में अच्छे से मालिस करें आपको जल्द ही माईग्रीन से रहत मिल जाएगा इसके साथ ही साथ एसेंशियल ओयल्स, क्रॉनिक सिर्दर्द और साथ और तनाव को भी ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है एसेंशियल ओयल्स हमारी मस्तिस्क के नकारात्मक सोच को हटानी में भी मददगार होता है और हमारे मस्तिस्क को ठंधक प्रदान करता है इसके इस्तेमाल से आनित्रा की समस्या से भी कुछी दिनों में निचात पाया जा सकता है और नित्रा से निचात पाने के लिए लेवेंटर यार रोसमैरी एसेंशियल वोयल को सोने से पहले दो सी चार बुंद अपने तकी पर लगाए इसके आरोमा थेरेपी से आपको अच्छे नींद आ जाएगी चोडो और मांच स्पेशियों में तर्द अरित्राइटिस में भी इसका मालिश करना मददकार होता है इसके आरोमा थेरेपी से आपका चोडो का दर्द चुटकियों में ठीक हो जाएगा इसके अलावा ये हमारे बालों को बढ़ाने तबचा को हमेशा सुन्दर और जमार रखने में भी मददकार होता है लेकिन दोस्तों इसे प्रयोग करने से पहले कुछ साउधानिया बरतना भी जरूरी होता है हमेशा एसेंसियल ओयल्स को किसी बेस ओयल जैसे नारियल तेल बदाम का तेल आदी के साथ मिला कर करें ऐसे कभी भी इस तेल को अकेले इस्तेमाल ना करें और दोसे चार बुन से जादा कभी भी इस तेल को इस्तेमाल ना करें अगर आपनी अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको तुरंद जानकारी मिल जाए थांक यू तब तक के लिए बाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर